दोस्तों फटाफट से मार्केट का अपडेट लेते हैं। बिटकॉइन के अंदर यहाँ से क्या मूवमेंट एक्सपेक्टेड है, कितना यहाँ पे पंप आ सकता है, क्या इस लेवल को ब्रेकआउट दे देगा, इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही यहाँ पे बात करेंगे कि मार्च का जो मंथ है ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, कौन से ऐसे बड़े इवेंट्स हैं जो मार्च के अंदर यहाँ पे होने वाले हैं और क्रिप्टो मार्केट को वो बहुत बड़े लेवल पे इंपैक्ट कर सकते हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक देखिएगा। थोड़ी क्विकली मैं अपडेट करने की कोशिश करूँगा एंड उम्मीद करूँगा आपको वीडियो पसंद आएगी और लाइक जरूर करके जाइएगा क्योंकि आज काफ़ी दिनों बाद यहाँ पे हरी भरी मार्केट हमें देखने को मिली है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर यहाँ पे क्विकली हम बिटकॉइन का अपडेट लें तो डेली चार्ट के अंदर हमें सिंपली देखने को मिलेगा। यहाँ पे हुआ क्या बेसिकली कि प्राइस ने यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया था, हमने प्रीवियसली देखा था। उसके बाद प्राइस दोबारा से डंप लेके इस एरिया से डंप लेके यहाँ पे आया रिटेस्ट करने इसको, एंड डेली कैंडल के अंदर यहीं इसी लेवल से रिटेस्ट करके दोबारा से ऊपर मूव कर गया और उसी रेजिस्टेंस के पास आ चुका है दोबारा से, जिससे डंप हमें देखने को मिला था। अब यहाँ पे होता क्या है, जब एक रेजिस्टेंस मल्टीपल टाइम्स टेस्ट होती है बार बार तो वो ब्रेकआउट यहाँ पे कर देती है, थ्री टाइम्स से ज़्यादा जब हो जाती है। वही सिचुएशन यहाँ पे अभी बनी हुई है। चांसेस आर हाई कि ये वाला जो रेजिस्टेंस था forty five thousand five hundred dollar से लेके forty five thousand six hundred dollar के आसपास लगभग, ये एरिया यहाँ पे इस बार ब्रेक होगा और प्राइस यहाँ से फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर तक हमें जाता हुआ दिखेगा इसी मंथ के अंदर। इसके हाई चांसेस रहेंगे अगर कोई बुरी न्यूज़ यहाँ पे नहीं आती है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं थोड़ा शॉर्ट टर्म में, ये तो थोड़ा लॉन्ग टर्म अपडेट हो गया पंद्रह बीस दिन का, पूरे मंथ का आप समझ लो डेली चार्ट हम देख रहे हैं तो। अब यहाँ पे हम शॉर्ट टर्म में देखें क्योंकि लॉन्ग टर्म की कहानी इतना वर्क नहीं करती, शॉर्ट टर्म की ज़्यादा करती है। शॉर्ट टर्म में यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमें दो लेवल कंसीडर अभी करना है। पहला लेवल फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर से लेके forty five thousand six hundred dollar का लेवल एंड जो हमारा रेजिस्टेंस का भी काम करेगा। एंड दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल जो हमारा है वो है forty one thousand six hundred dollar से forty one thousand nine hundred dollar. ये पूरे एरिया है जहाँ पे प्राइस आएगा तो अच्छा खासा रिएक्शन हमें देखने को मिलना चाहिए। अगर प्राइस इस लेवल पे आता है तो ये लेवल नहीं टूटना चाहिए, यहाँ पे एक अच्छी कैंडल हमें बनती हुई देखने को मिलना चाहिए। उसके बाद हम ये जो नीचे वाला एरिया मैंने आपको बताया forty one thousand six hundred dollar वाला, यहाँ से हम लॉन्ग करने का देख सकते हैं अगर प्राइस गिर के यहाँ पे आता है और यहाँ पे हमें एक भी चार घंटे की या फिर थ्री आवर की या फिर टू आवर्स की एक, एक भी यहाँ पे पॉजिटिव कैंडल हमें देखने को मिले तो हम यहाँ से लॉन्ग करने का देख सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कि प्राइस अगर इस लेवल को तोड़ देता है forty one thousand six hundred dollar को, इसके नीचे चार घंटे की कैंडल बना देता है तो ये सारा इनवैलिडेट हो जाएगा और प्राइस का जो मूवमेंट है वो नेगेटिव वहाँ से हो जाएगा, फिर हम डंप देखने को भी मिल सकता है। लेकिन जब तक हम इसके इस लेवल के ऊपर हैं तब तक चांसेस आर हाई कि यहाँ से अब डंप नहीं आएगा, अब मार्केट ऊपर ही मूव करना स्टार्ट कर देगी। ये सिंपल भाषा में मैंने आपको बहुत समझाया। अब यहाँ पे हम थोड़ा दूसरा सिनेरियो देखते हैं कि एक सिनेरियो तो ये हो गया कि प्राइस यहाँ पे आएगा तो हम लॉन्ग करने का देखेंगे, यहाँ से जो प्राइस मूवमेंट रहेगा उससे हम यहाँ पे लॉन्ग करने का देखेंगे और प्रॉफिट बनाने का देखेंगे। दूसरा ट्रेड क्या रहेगा आपका कि आप वेट करो प्राइस ब्रेकआउट करने का, प्राइस इसको ब्रेकआउट करता है रेजिस्टेंस को वॉल्यूम के साथ यहाँ पे रिटेस्ट करने जब आए प्राइस को, रेजिस्टेंस को सपोर्ट कंफर्म करे तो आप लॉन्ग करने का देख सकते हो। उसके बाद फिर हम forty nine thousand, forty eight thousand dollar तक मूव कर सकते हैं। अदरवाइज अभी कोई डिसीजन लेना, अभी कोई ट्रेड लेना यहाँ पे बीच में अटक के थोड़ा रिस्की होगा, इसलिए आप थोड़ा वेट करो, या तो ऊपर वाले लेवल ब्रेकआउट हो या फिर हम नीचे वाले लेवल पर आए तो हम यहाँ पे ट्रेड लेने का देख सकते हैं। सिंपल भाषा के अंदर मैंने आपको ये चीज़ समझाई है।
अब यहाँ पे हम बात करें और थोड़ा शॉर्ट टर्म के अंदर अगर आपको कोई स्कैप करना है तो ये लेवल भी मेरे हिसाब से बुरा नहीं है। ये हमारा एक छोटा सा हम कह सकते हैं छोटा मोटा सपोर्ट रहेगा जो कि रहेगा forty two thousand eight hundred dollar का लेवल, एट हंड्रेड फिफ्टी डॉलर का लेवल। ये हमारा छोटा सपोर्ट कितना काम करेगा, अगर वन आवर के हिसाब से आप ट्रेड कर रहे हो, आपको स्कैल्प करना है, डेली ट्रेड करना है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हो कि प्राइस यहाँ पे आए, सपोर्ट है तो यहाँ पे आप क्विक बाय करके क्विक लॉन्ग लेके एंड ऊपर की साइड लगभग फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर के एरिया पे सेल करने का देख सकते हो। इस तरीके से आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो अगर आप स्कैल्पिंग यहाँ पे कर रहे हो। साथ ही साथ ऊपर वाला जो एरिया forty five thousand dollar scalping में आप इसको यहाँ पे एज अ रेजिस्टेंस भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो शॉर्ट टर्म के अंदर। लेकिन इस बार चांसेस हाई रहेंगे कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये ब्रेकआउट हो जाए रेजिस्टेंस, अगर प्राइस सस्टेन रहता है इस लेवल के ऊपर तो, क्योंकि काफ़ी बार टेस्ट हो चुकी है रेजिस्टेंस, जैसे कि मैंने आपसे डिस्कस करा पहले भी। एंड जब एक रेजिस्टेंस इतनी बार टेस्ट होती है तो जो सेलर्स होते हैं वो थोड़े से लाल मतलब इनएक्टिव हो जाते हैं वहाँ पे, इसकी वजह से प्राइस ब्रेकआउट कर देता है। तो ये था पूरा अपडेट बिटकॉइन का। अब यहाँ पे कुछ न्यूज़ के ऊपर मूव करते हैं और बात करते हैं कौन से ऐसे बड़े इवेंट्स हैं जो मार्केट को इंपैक्ट कर सकते हैं मार्च मंथ के अंदर। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये जो पंप आया इसके पीछे कहीं ना कहीं बड़ा रीज़न यहाँ पे रशिया वर्सेस यूक्रेन के बीच में जो वॉर चल रहा है वो भी है, जहाँ पे रशिया के अंदर बहुत यूज़ बढ़ा है बिटकॉइन का, इथेरियम का एंड यूएसडीटी का, जहाँ पे क्रिप्टो के अंदर ट्रांसफ़र हो रहा है। जो जैसे कि आपको पता होगा सेंसेशन यहाँ पे यूएस ने लगाए हैं रशिया के ऊपर कि रशिया यहाँ पे International ट्रांजेक्शन नहीं कर सकता, जहाँ पे रशिया यूज़ कर रहा है यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी का। साथ ही साथ यूक्रेन के अंदर जो डोनेशन वगैरह हो रही है इस टाइम पे, वहाँ पे भी क्रिप्टो करेंसी का रोल बढ़ा है और जितनी भी डोनेशन है ज़्यादातर यहाँ पे हमें क्रिप्टो के अंदर देखने को मिल रही है यूक्रेन के अंदर, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी एक International ट्रांजेक्शन सिस्टम है एंड वहाँ पे हम ईजिली ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, कोई रोक टोक उसमें नहीं रहती। तो ये एक रीज़न मेरा मुझे लगता है जहाँ पे प्राइस बढ़ने का हम कह सकते हैं कि इसके अंदर इसका एडॉप्शन बढ़ा तो प्राइस बढ़ने का हमें देखने को मिला। आपको क्या रीज़न लगता है आप कमेंट्स के अंदर जरूर बताइएगा। वैसे मल्टीपल रीजन है, न्यूज़ मैंने आपके साथ शेयर करनी है वीडियोस के अंदर भी काफ़ी बार एंड साथ ही साथ टेलीग्राम के ऊपर, टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना। बाकी ये मंथ इसलिए इंपॉर्टेंट मैं कह रहा हूँ, एक तो यहाँ पे रशिया यूक्रेन तो चल ही रहा है, एक वॉर सिचुएशन बनी हुई मैंने आपके साथ पहले भी डिस्कस करी है, उसको हमने पहले भी समझा है। दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये भी है कि क्रिप्टो का टैक्स को लेके जो अपडेट है वो भी हमें मार्च के अंदर देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे एक अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा टैक्स लगना, तो मार्च के अंदर ही होगा जो होना है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कि फेडरल की अगर हम बात करें, जो फेडरल की मीटिंग होती है एफ ओ एम सी मीटिंग, जहाँ पे काफ़ी लोग बात कर रहे थे कि इंटरेस्ट रेट को इस बार बढ़ाया जाएगा, वो भी यहाँ पे होनी है पंद्रह सोलह मार्च को। तो इसलिए ये तीन बड़े इवेंट हैं, एक तो रशिया यूक्रेन का वॉर तो चल ही रहा है, साथ ही यहाँ पे फेडरल की मीटिंग जो यूएस के अंदर होनी है एफ ओ एम सी मीटिंग, जहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ सकते हैं, कितना बढ़ेंगे वो हमें वहाँ पर चलेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बताई जो बिटकॉइन का यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी का जो बिल है इंडिया के अंदर। तो ये बहुत बड़े इवेंट्स हैं, बहुत बड़े लेवल पे होंगे जो मार्केट को अच्छा खासा इंपैक्ट करेंगे, इनके ऊपर आपको नज़र रखनी है यहाँ पे इस मंथ के लिए।
बाकी फियर एंड ग्रीड भी आप देखोगे तो 50 के पार आ चुका है, तो मैं कहूँगा इतना ज़्यादा यहाँ पे लालच करना ठीक नहीं है। प्रॉफिट बुक करना ज़रूरी होता है अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेड करो। लॉन्ग टर्म में कोई दिक्कत नहीं है, लॉन्ग टर्म में वी आर स्टेट बुलिश, लेकिन शॉर्ट टर्म में हमें प्रॉफिट बुक करते रहना चाहिए रेजिस्टेंस के ऊपर। जैसे अभी फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर हमारा रेजिस्टेंस है, ये टूटता है तो हम यहाँ से अच्छा खासा मूव करेंगे, मे बी हम फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर के लेवल पे देखने को मिले। इसके बाद बात करेंगे जब ये लेवल टूटेगा, लेकिन वेट करना कि चार घंटे के अंदर इसके ऊपर क्लोज हो, ऐसा नहीं कि लेवल टूट गया तो सीधे यहाँ पे लॉन्ग कर दिया, वहाँ पर फंस जाओगे। बाकी मैंने आपको दो लेवल्स बता दिए लॉन्ग करने के लिए, यहाँ पे हम प्राइस आएगा तो प्राइस एक्शन के हिसाब से देखेंगे। और हम बात करें यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स की, तो मैटिक कॉइन का अपडेट मैंने आपको देना था। काफ़ी लोग कह रहे हैं मैटिक कॉइन के अंदर पंप नहीं आया। देखो मैटिक कॉइन के अंदर पंप अभी इसलिए नहीं आया क्योंकि आपने उसको हाई प्राइस में बाय करा था। मैटिक का एवरेज जो प्राइस है, जो असली प्राइस है बाय करने का, वो यही है जो मैंने आपके साथ डिस्कस करा है, 1.18 और 1.04, जिसपे 95 I N R लगभग 105 I N R पर जब हम बाय करते थे। अदरवाइज रिस्की बाय करना तो 1.4, 1.5 की रेंज भी सही है, लेकिन उसके ऊपर मैं बाय करना बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता हूँ मैटिक को, क्योंकि मैटिक कॉइन मुझे तो पर्सनली स्ट्रॉन्ग लगता है फंडामेंटली, लेकिन जो एवरेज प्राइस है उसका वहीं पे बाय करना ज़्यादा बेटर रहता है मेरे हिसाब से। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें शिबा इनु की, तो शिबा इनु ने अच्छा ब्रेकआउट देने के बाद टारगेट को हिट करा है। मैं कहूँगा कि भैया प्रॉफिट बुक कर लेते हैं यहाँ पे, अच्छी बात थी, नहीं करा तो अभी भी कर लो। मैं कहूँगा ये शॉर्ट टर्म ट्रेड था, बिल्कुल लॉन्ग टर्म के लिए नहीं था कि होल्ड करो उसको। ट्रेडिंग के हिसाब से मैंने बताया था कि सीधे सीधे छः से बारह परसेंट का प्रॉफिट बना सकते हो, बना लो, प्रॉफिट बुक करके इसको यहाँ पे छोड़ दो इसी रेंज के ऊपर जहाँ पे प्राइस ये चल रहा है, जो हमारी रेड लाइन थी। मेरा पर्सनल ये पर्सपेक्टिव रहेगा। बाकी आप लॉन्ग टर्म में होल्ड करना चाहते हो तो बात अलग है, वो आपका डिसीजन है, मेरे लिए ये रहेगा। तो आज भाई यही अपडेट था, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय।